हलो बच्चों मेरा नाम पवन कुमार गुपता टीम फिजिक्स CLC सीकर कैसे बेटा आप लोग तो आज का जो टेस्ट था आपका उसमें टॉपिक चुकि जही मेंस का डेट आ चुका है तो जही मेंस की डेट आने की वाज़े से अब इस बार जो टेस्ट का शूडिल आपका च हुआ है तो उम्मिद करता हुआ है आप लोगों ने क्विक टाइम में भी अपनी इस प्रपरेशन को मैंटन कर रखा होगा क्या आपको पता था कि कोविट की वज़े से कभी भी जही मेंस की डेट आ सकती थी तो इसी तरह से अपनी प्रपरेशन को जो है आपको एकदम करते हैं पहले question में आपको heat energy absorbed by the system in going through a cyclic process अब यहाँ पर cyclic process में total heat energy बतानी ही ठीक है तो total heat energy हमेशा हमें पता होती ही cyclic process के लिए तो cyclic process के लिए delta q net देखो first law of thermodynamics अगर हम यहाँ use करें तो अब इस case में delta u net कितना हो जाएगा cyclic process के लिए delta u net हमेशा 0 होता है ठीक है इसका मतलब यह हो जाएगा 0 plus w और w कैसे निकालोगे बेटा इस case में w आएगा area of this graph देखो यह क्यों सा है यह pressure यह volume तो यह जो area जाएगा यह आपको use करना है पीवी graph का area under करू क्या होता है closed करू का जो area होता है वह होता है इसका work net यह work भी धियान रखना है कौन सा वाला network अब इस network के लिए आपको देखो यहां पे एक circle यह दिया हुआ है तो इस case में आपको यह जो इसका diameter है यह वाले diameter को अपन मान लेते हैं यह वाले diameter को अपन मान लेते हैं d1 और यह वाले diameter को अपन मान लेते हैं d2 तो circle का area कैसे निकालोगे बेटा आप area हो जाएगा circle का πाई d1 d2 by 2 भाई पाई r2 होता ना तो पाई r1 r2 है ना तो अब इस case में आपको यहां पर यह जो data है तो d1 कितना आ जाएगा आपके पास 30-10 तो d1 हो जाएगा मेरे पास 30-10 by 2 और क्या है kilo Pascal है 10 to the power 3 volume कितना जाएगा d2 30-10 liter में तो 30-10 divided by 2 liter को meter cube में convert करोगे 10 to the power minus 3 आपको add करना है तो इससे आपका जो area आ रहा है वो area कितना आ रहा है यह आ रहा है 20 by 2 तो 10 into 10 minus 3 और plus 3 पावर खतम और आगे पाई और लिखा हुआ है तो यह आ जाएगा 10 square पाई यानिके 100 पाई मेरा तीसरा option जो है यहां पर correct हो जाएगा ओके बच्चों तो यह अपना first question था जिसमें simple आपको concept यूज़ करना था आते हम हमारे अगले question पर अगले question में आपको यहां पर एक surface given है small surface है तो यहां से एक object को initial speed 0 से release किया गया है ठीके फिर यह जब यहां पर आएगा इसकी speed मानलो कुछ V हो जाएगी फिर V होने के बाद देखो यहां तो यह करड़ surface से फिसला है फिर यह कुछ V dash speed जब यहां होगी तो यह contact surface से जो contact उसको खतम कर देगा तो V dash speed पर मानले हम यह contact खतम करेगा जब इसकी angular position कितने थीटा तो आपको यहां पर थीटा की value बतानी है ओके बच्चो सबसे पहले तो इस point को mention कर देते हैं A B और C तो जब हम A से B की बात कर रहे हैं तो A से B के लिए देखो energy equation क्या केती है kinetic energy convert होगी ना potential जो है kinetic में convert होगी तो इसका मतलब mg delta h1 is half mv square तो V हो जाएगा 2g delta h1 तो यह हो जाएगा मेरे पास 2g r by 4 तो V is root gr by 2 यह तो मेरे पास V speed है अब B से C के लिए बात करें तो B से C तक जो delta h2 आएगा delta h2 कौन सा वाला बेटा यह वाली जो height है इसको मैं बोल रहा हूँ delta h2 और यह वाली height थी delta h1 तो delta h2 को मैं कैसी लिखूँगा delta h2 को मैं लिखूँगा r minus r cos theta इसकी वज़े सब देखो यहाँ पर kinetic जो है वो और बड़ेगी ना भी तो तो V-square half m V-square को मैं कैसी लिखूँगा energy equation से half m V-square plus mg delta h2 आगे बेटाए m से m तो काड़ो यहाँ पर यह m से m कड़ जाएगा तो V-square आजाएगा मेरे पास V-square plus 2g delta h2 तो V-square कितना मेरे पास? gr by 2 plus 2g अब delta h, यहाँ पर delta h2 कितना बेटा? r1 minus cos theta यह हो जाएगा V-square यह हमारे पास एक और equation अब इसमें जब contact खतम होता है उस condition में क्या होता है वो अपन देखें तो जब contact खतम होता है बिटा तो जिसे मालो कोई भी surface इस तरह से है और इसमें मालो object जो है वो यहाँ पर आके contact खतम कर रहा है है यह मालो theta है तो देखो इसमें है na mg force ऐसे लग रहा है है अब यहाँ पर यह angle अगर theta है तो यह वाला angle भी theta तो यह component क्या हो जाएगा इस case में mg cos theta और यह वाला component क्या हो जाएगा mg sin theta है और normal किदर लगेगा इधर अब अगर contact खतम होने की condition है तो normal तो 0 हो जाएगा तो यहाँ पर normal 0 तो centripetal force की equation लिखू में इस instant पर माले speed अगर V हो तो centripetal force की equation क्या हो जाएगी mg cos theta minus normal is m v square upon r है ना V square या V dash अपनने माना हो तो V dash लिख देते अपन m v dash square upon r ठीक है अब इस case में यहाँ पर normal को तापको zero करना है क्योंकि break off follow point है तो just instant पर contact खतम होता है वहाँ पर normal zero तो normal कितना हो जाएगा बेटा यह हो जाएगा mg cos theta minus m v dash square upon r और normal zero contact खतम होने का मतलब normal को क्या करना है जीरो करना है तो यह मेरे पास जो है देखो यह तो मेरे पास first equation थी यह second equation यह मेरे पास third equation इन equations को जब आप use करोगे तो यहां normal की value zero करो बिटा तो by two and three normal को जब मैं zero करूंगा तो mg cos theta तो mg cos theta is m by r v dash square याने की g r by two plus sorry m by r v dash square है ना हाँ ठीक है g r by two two gr cos theta two gr one minus cos theta है ना अब आपको यह equation solve करने तो देखो m तो कड़ जाएगा g comma ना कड़ जाएगा r s r कड़ जाएगा तो यहां क्या जाएगा मेरे पास cos theta is one by two plus 2g minus 2g भी कड़ जाएगा मेरे पास तो two minus two cos theta तो यह कितना हो जाएगा five by two तो cos theta हो जाएगा मेरे पास 5 by 6 तो इसका जो option आएगा मेरे पास cos theta कितना आएगा 5 by 6 ये मेरा option कौन सा correct हो जाएगा इस case में third option तो यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको concept सिखाता हूँ आपको क्या करना था जब यहां से यहां तक विसल का आया तब आपको speed बतानी उस speed की वज़े से फिर यह speed gain करेगा फिर जब यह और आगे जाएगा इसकी speed और बढ़ेगी तो जहाँ पे इसका contact खतम होगा वहाँ पे उसकी नॉर्मल reaction को आपको zero करना है उस point पे speed निकाल के देख लो कि नॉर्मल reaction zero हो जाना चाहिए नॉर्मल reaction zero इसका मतलब centripetal कोन प्रवाइड करेगा उस instant पे मतलब content खतम करने से just पहले तक भी circular motion हो रहा है उस instant तक उसको जो centripetal प्रवाइड किया वह mg के component ने प्रवाइड किया ओके बच्चों अच्छा इस instant के just बात क्या होता है फिर यह tangential path में मुह करता है लेकिन gravity तो अपना role play करेगी न तो अभी तक यहां से यहां तक करो path में motion हुआ फिर यह circular motion हुआ इत्ता सा और उसके बाद यह वाला motion जो है वो circular motion है यह वाला यह वाला तो है circular motion और उसके बाद कौन सा motion होगा फिर होगा projectile motion ओके बच्चों तो यह second question था not करें में इता solution इसका कि आता है अपना अगला third question third question में देखो आपको यहां पर एक system given है m-mass का यह block है 2m-mass का person और m-mass का है एक और बड़ा plank के इसमें 2m की distance पर यह system है आपसे पूचाए कि परसन रसी को खीचता है इसे रसी यू यू खीच रहा है person जो है वो इस block की relative rest पर रहेगा मतलब block यह plank जो है उसके relative rest पर रहेगा रसी खीचेगा तो यह block आगे जाएगा लेकिन पूरा system देखें तो पूरा system तो surface पे यहां कोई friction नहीं है इसका मतलब यहां पर जो है तो पूरे system पे mode surfaces का मतलब कोई x direction में external force नहीं है तो सबसे पहले तो यहां basic concept लिख लेते हैं f x net कितना होगा zero net force x direction में zero अब इस case में इसका मतलब और system rest पे था and initially rest system के initially rest पे होने का मतलब यह है कि इसमें कोई external force नहीं लग रहा है system initially rest में है तो इसका मतलब center of mass की position change नहीं होगी इसका मतलब delta x cm 0 यही हुआ ना तो delta x cm 0 का मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब m1 delta x1 plus m2 delta x2 चलो अब मैं मान लेता हूँ कि यह जो plank है है ना equals to 0 यहीं होगा delta x cm कैसे निकालते m1 delta x1 plus m2 delta x2 upon m1 plus m2 तो upon m1 plus m2 तो 0 से multiply होके वापस 0 बन जाएगा अब देखो मैं मान लेता हूँ कि system जो है ना वह अपनी इस initial position से कितना आगे गया होगा मैं मान लेता हूँ कि यह जो है वह इतना आगे गया होगा x distance हमें यही पूचाए कि यह x कितना होगा है ना अब इसने बोलाए कि man does not leave his position on the plank during the pull तो जब आदमी रसी फीच रहा है तो उसकी जो position है plank के साफ से वह चेहननी होगी तो यह यहाँ पर देखो पूरा system देखो यहाँ पर यह जो है ब्लॉक तो यहाँ आ चुका है ना तो ब्लॉक यहाँ चुका है ना तो ब्लॉक यहाँ चुका अब यह पुली-फुली का distance जो ना इसको आप 0 मानो पुरे को पुली की width औ है ना अब ब्लॉक यहाँ आगया इस case में तो क्या होगा देखो और यह आदमी यहाँ खड़ा हुआ है ना तो यह आदमी जो है अभी भी plank के साफ से तो महीं पर खड़ा जाए पहले खड़ा हुआता है ना तो देखो यह मान लिया ब्लॉक जो है वह एक्स डिस्टेंस आय तो टोटल यह अपनी इनिशल पोजिशन से कितना आगे आया होगा यह अपनी इनिशल पोजिशन से आगे आया होगा टू माइनस एक्स क्योंकि ओवरोल देखो ब्लॉक और पुली की बीच का सेपरेशन कितना था टू मीटर तो अगर पुली टू मीटर आगया तो ब्लॉक जो है वो 2 meter तो आगी नहीं आएगा, ब्लोक तो खाली 2 minus x आगी आएगा, और पुली का मतलब क्या है, यह 2m plus m, तो m1 तो मैं इन दोनों को तो मान रहा हूं, मैं m1, और इस अके लिए को मान रहा हूं, m2, तो m1 का मतलब क्या है, 3m, x1 का मतलब plus x, m2 का मतलब single m, इस ब्लोक का माँ single m है, और यह हो जाएगा, minus of 2 minus x, 0, जब आप इसको solve करोगे, इक्वेशन को, तो 3m, x, equals to, 2m, m2 minus x है न, m से m खतम, तो यह कितना हो जाएगा, 4x equals to 2, तो x equals to 1 by 2 meter, यहने की 0.5 meter, तो मेरा first option जो हो, यहाँ, correct हो जाएगा, ओके बच्चों, note करें यहाँ तक, बच्चों, अब आता है हमारा fourth question, fourth question में आपको यह बोला है कि, square plate है, और इससे अपन ने एक हिस्से को हटा के, दूसरी तरफ shift कर दिया, देखो, अगर यह shifting नहीं करते, मतलब यह हिस्सा हटा के, यहाँ shift नहीं करते, तो center of mass पिर तो भीचों भीच आता, क्योंकि symmetrical system होता, लेकिन हमने जब यह हिस्सा हटाया, तो यहाँ से mass हटके, उधर first quadrant में shift हुआ, तीसरे quadrant का mass first quadrant में गया, तो इसका मतलब center of mass भी first quadrant में जाएगा, center of mass अगर first quadrant में जाएगा, तो दोनों x और y coordinate positive होने चीए, सभी option में है, दोसरा, एक दम symmetrical shifting ऐसे हुई ना, तो center of mass का x और y coordinate भी same होना चीए, हर option में ऐसा है, worst case में क्या तो option cross check अगर नहीं हो रहे हो या बहुत सारे option match कर रहे हो, तो फिर आपको method पाना पड़ता है, तो यहाँ पर इसका method अपन बनाते हैं, सबसे पहले तो अपने पास axis बना लेते हैं, तो यह axis में आपन देखो जब भी कोई system में से mass हटाया जाए ना, तो आपको negative mass concept काम में लेना होता है, पहला तो अपना क्या है, एक पूरी plate, दूसरा यहाँ पे negative mass, और तीसरा यहाँ पे positive mass, यह minus sigma, plus sigma, और यह भी plus sigma, ठीके, अब इन दोनों को जब आप overlap करोगे, तो इधर तो हो जाएगा खड़ा, और इधर हो जाएगा double mass, यहाँ, अब M2 कितना हो जाएगा, minus sigma, देखो इसका diameter L है, तो radius कितनी हो जाएगी, इसका radius हो जाएगा L by 2, square, और R2, इसका center of mass का आएगा, बीच ओ बीच, यहाँ कि minus L by 2, minus L by 2, और यहाँ से आएगा मेरे पास M3, यह हो जाएगा plus sigma L by 2, square, और इसका coordinate R3 कितना जाएगा, L by 2, L by 2, बीच देखो यह तो first quarter में न, इसका center यहाँ जाएगा, अब इस case में total mass, center of mass निकालने के लिए मैं formula काम में लोगा, M1, R1, plus M2, R2, plus M3, R3, upon M1, plus M2, plus M3, यह होगा, बच्चों अब इस case में जैसे हम यहाँ तक आचुके हैं, इसके बाद देखो, यहाँ पर यह सारी values अप पूट करने हैं, अपके वहला calculation वाला पार बचा है, sigma 2L square, 0,0, minus sigma pi L square by 4, है ना, इसमें pi उरेट करना है, यह circle है ना है तो, तो pi R square होता है ना, और minus L by 2, minus of L by 2, फिर ही आजाएगा, plus sigma pi square by 4, plus L by 2, L by 2, अब मास जब एड़ करोगे तो, तो केवल के आजाएगा, M1 sigma 4L square, ठीक है, यह आपका मास आजाएगा, इस case में, ओके, तो अब जब इसको solve करोगे ना, देखोई तो हो गया 0, L by 2, इदर यह minus minus plus, और यह भी plus, तो L by 2 plus L by 2 L, sigma pi L cube upon 4, और इदर भी 4, तो यह आजाएगा मेरे पास, sigma pi L cube upon 4, I k plus J k, divide by, यह L by 2 जो वो X coordinate है, और यह वाला L by 2 Y coordinate, तो I plus J उससा जाएगा, और इदर क्या जाएगा, sigma 4 L square, sigma सिग्मा कहतम, L square से पावर कहतम, तो यह जाएगा मेरे पास, pi L by 16, I k plus J k, तो मेरा option कौन सा जाएगा इस case में, मेरा option इसमें आएगा, 4th option correct, तो 14 का मेरा 4th option जो है, वो correct बन रहा है, ओके बच्चों, solution not कर लें, एक बार इसका, screenshot लें, अब आते हम हमारे अगले question, 5th पर, 5th में बोल रहा है कि एक initial speed u आपने दिया, smooth spherical shell में, और r radius का है, r इसकी 1 meter given है, तो यह just complete करता है, circle को है ना, तो अब इस case में, just यह complete करने की स्तिती में, इसका मतलब यू कितना होना चाहिए, minimum 5GR, तो यू जो है, वो minimum 5GR तो होना ही चाहिए, है ना, अब जब आप यू इतना दोगे, तो यहाँ पर आने के बाद, speed कितनी बचेगी, जब speed vertical हो, देखो, अगर यहाँ 5GR देते, तो यहाँ जाकर के कितना बचता है, केवल 3GR बचता है, energy conservation लगा दो, तो यहाँ पर V जो है, वो कितना बचेगा, 3GR, तो 3GR, यह तो हो जाएगा V, अब यहाँ r की value कितनी है, 1 meter तो 3G और 1, यह हो जाएगा, 3G, अब इसमें आपको speed पता चल चुकी है, तो centripetal acceleration क्या होता है, बेटा, V square divided by r, यहने कि 3G divided by 1, और tangential acceleration, देखो, जब object की speed vertical है, तो tangential acceleration केवल किसकी वज़े से मिलेगा, gravity की वज़े से, और normal इसको देगा centripetal force, और mg प्रोवाइट करेगा tangential force, तो इस वज़े से यहाँ पे tangential acceleration हो जाएगा, mg by m, मतलब अकेला g, अब net acceleration आप से पूछा है बच्चों, तो net acceleration कितना हो जाएगा, ac square plus 80 square, ac square हो जाएगा मेरे पास, 3G का square, plus G square, तो यह हो जाएगा मेरे पास, 9G plus G square हो जाएगा 10, G square हो जाएगा, यहाँ पर, first option correct हो जाएगा, तो इसमें just, initial speed कितने हैं, इतनी है कि, जो minimum required speed है, root 5GR वो आपको देनी है, ओके बच्चों, इसके बाद आता अपना 6th question, 6th question में आपको, Nmol of ideal gas undergoes process A से B, अब इसमें आपको maximum temperature of gas बताना है, during the process will be, अब देखो, सबसे पहले तो यहाँ, P और V का जो graph है, वो इस तरह का है, कई लोग इसको क्या बोलता इसो थर्मल यह, तो सबसे पहले यहाँ पर आप इसी graph को अगर आगे बढ़ाते हो, तो देखो, यह जब 2 V note है तो pressure P note है, इसको आदा करा तो pressure यहाँ, मतलब जब आप V note पीछे गए तो pressure P note बढ़ा, और V note पीछे जाओ तो pressure P note बढ़ेगा, straight line का concept यह तो कहता है, आप यहाँ से V note पीछे आए, तो pressure P note से 2 P note हुआ, फिर आप V note और पीछे आओ, तो 2 P note से 3 P note हो जाएगा, अब इससे में y, बराबर mx plus c, use करते हुए, equation लिखूँगा, तो मेरे पास equation क्या जाएगी, P equals to slope कितना हो जाएगा, minus of P note upon V note, V plus 3 P note, यह तो मेरे पास क्या जाएगा बढ़ेगा, यह आएगा, मेरे पास pressure, आगया, अब जैसे pressure आया, पर temperature की value बताने है, टिक की temperature इस process के दोरान कितना होगा maximum, तो सबसे पहले तो temperature क्या हो था आपने पास, P V upon RT, यह होता है न, P V upon NR, तो P V upon NR, अब यहाँ पर P की जगे में यह पूरी बड़ी सी value लिख दूँ, तो यह हो जाएगा, minus of P not V not V plus 3 P not upon NR, आगया, और साथ में V से और multiply करना है, अब मुझे temperature का maximum बताना है, तो पहले volume की वो value बताऊं जिस पर temperature maximum होगा, तो इस case में, for maxima of T with respect to V, क्या करेंगे बेटा, DT by DV को zero कर दो, जिसका maximum बताना होता और जिसके relative बताना होता, उसके relative differentiation, first differentiation को zero करो, तो यहाँ पर आप जब differentiation करोगे, तो देखो, NR तो चलो बाहर निकाल लो, यह तो constant time है, न, V square का differentiation क्या हो जाएगा, minus P not upon V not, एक constant term, V square का differentiation 2V, 3 P not as it is, और V का differentiation 1, equals to zero, इसको solve करोगे न, तो आपके पास कितना आजाएगा बिटा, यह आजाएगा आपके पास, P not, 2 P not V upon V not, equals to 3, P not, से P not काटो, तो V कितना हो जाएगा, V हो जाएगा, 3 V not by 2, मतलब जब यहाँ पर volume की value इतनी होगी, 3 V not by 2, यह बीच का volume जब होगा, उस time पर temperature जो है वो, minimum, sorry, maximum होगा, तो इतने volume पर pressure कितना जाएगा, तो इस case में pressure ओड निकाल लो, minus P not upon V not, 3 V not by 2, plus 3 P not, तो यह कि 3 by 2, तो 3 में से 1.5 minus करोगे, तो 1.5 बचेगा, तो यह हो जाएगा, 3 P not by 2, यह pressure आगया, temperature क्या होता है, temperature होता है, PV upon Nr, P कितना हो जाएगा मेरे पास, 3 by 2, P not, V not कितना हो जाएगा, इस case में, 3 V not by 2 upon Nr, अब देखो, 3 by 2, 3 by 2 कितना हो जाएगा, 9 by 4, P not, V not upon Nr, आगे अपना answer, तो यहाँ पर सबसे पहले, आपको P और V में relation निकालना है, फिर temperature को V की terms में निकालो, temperature का maximum पूछा है, तो आपको temperature का differentiation with respect to volume 0 कर दो, तो maxima minima concept यही कहता है, तो यह अगर आपको चीज क्लिक कर जाती है, तो आपको question में direction अपने आप मिलती जाएगी, ओके बच्चों, आप अपना आता है, 7th question, इसमें आपको यहाँ पर एक disk जो है, भी दी गई है, rolling with slipping यहाँ case दिया वाए, तो यह बोल रहा है कि इसमें angular velocity जो है, angular velocity जो है, वो 10th radian per second है, तो आपको बताना है कि, p point की velocity कितनी होगी, p point कुण सा वाला, यह वाला, अब देखो center की just horizontal level पे ही एक आपको point given है, तो देखो हमें बता है, जो center की speed होती है, कोई भी object अगर rolling करता है, तो जो center की speed होती है, वो तो सब को as it is मिलती है, तो वो इस point को भी ऐसे मिल जाएगी, और जो rolling speed होती है, जो rolling speed होती है, वो ऐसे, उसकी वज़ा से omega r इधर मिलेगा, अब omega कितना है, 10, तो 10, r कितना दिया वाए, 20 cm देने की 2 by 10, तो यह आजाएगा, 2, VC कितना दिया, इन्होंने VC दिया वाए, मुझे 4, तो इसमें जो net speed आएगी, वो net speed कितर आजाएगी, बिटा, net speed आएगी इस तरफ, तो V net क्या हो जाएगा मेरे पास, VC square plus omega r square, तो यह हो जाएगा, 4 का square plus 2 का square, कितना हो जाएगा, 14, 16 of 4, 20, तो 2 root 5 यह अपना, 4th option यहाँ, correct हो जाएगा, ओके बिटा, आते हैं next पे, अब इसमें आपको एक block given है, जो कि base measuring a into a and height h is placed on an inclined plane, the coefficient of friction is mu, the angle of inclination is theta, gradually increased, देखो यहाँ पर एक block है, जिसको अपने रखावाई, इसका base का जो area है वो a into a है, height जो है वो h है, तो यह height, अब जेखो जब आपन इसको inclination angle को बढ़ाएंगे, तो इसको फिसलाने का काम कौन सा force करता है, फिसलाने का काम करता है, इसमें mg का sin theta component, mg का sin theta component फिसलाने का काम करता है, तो रोकने का काम कौन करता है, रोकने का काम करता है, friction, तो यह friction जो है, वो static type का, इसको रोकने का काम करेगा, अब static friction जो इसको रोकने का काम करेगा, लेकिन यह friction torque भी तो produce कर रहा है तो friction जब torque produce कर रहा है तो उसको balance करने की जिम्मेदारी friction की torque को balance करने की जिम्मेदारी आती है normal reaction की normal reaction shift होगा तो normal reaction shift होगा अब जब just balance वाली condition आईगी तो उस case में just object topple होने वाली condition क्यों होती है just toppling वाला case होता है कि torque जो पल्टाने वाला है अब पल्टाने वाला torque कौन सा होता है बेटा पल्टाने का काम कर रहा है यहाँ friction क्योंकि तो friction का point तो उसको घुमाने चाहरा है normal shift नहीं होता अगर friction नहीं होता normal फिर center पे लगता to normal को तो आना पड़ा मजबूरी में क्योंकि यह friction पल्टाने की कोशिश कर रहा है तो normal बचाने की कोशिश करेगा तो force torque पल्टाने वाला और torque जो बचाने वाला है वो आपको equal करवाने होते हैं just जब ही रुकावा है उस condition में तो पल्टाने वाला torque कौन है Fs into यह total height A थी थी ना cos theta h by 2 is mg cos theta normal की value a by 2 तो यहां से mg cos theta से mg cos theta खतम तो mu बराबर क्या आएगा A into h तो mu बराबर A into h अगर हो ना तो उस case में देखो just अब इस case में mu बराबर A into h रहा friction अपने कितना लगाया static friction तो static friction अगर मैं use कर रहा हूं तो इस case में object के fissal ने का तो सवाल ही नहीं तो fissal भी नहीं रहा है और topple भी नहीं रहा है तो इस condition पे ना तो object fissal लेगा ना topple होगा तो mu बराबर A into h पे बोल रहा है कि slide before toppling slide before toppling अगर पलेटने से पहलो तो fissal ना शुरू कर देगा ऐसा नहीं होगा अब यहां सोचो अगर mu जो है वो a h से भी जादा हो mu a s से जादा होने का मतलब क्या है कि friction क्या force जादा होगा force जादा होगा ना friction का तो friction उसको slide तो नहीं होने देगा लेकिन friction अगर जादा है तो वो torque भी जादा जनरीट करेगा फिर नॉर्मल बचाने की कोशिश कैसे करेगा उसको कोशिश तो करेगा लेकिन रोक नहीं पाएगा तो अगर mu बढ़ता है ना तो उससे friction का effect बढ़ता है friction का effect है fissal ने से रोकना वो काम तो हो जाएगा लेकिन friction यहांं दो ठोडने से रोक रहा है लेकिन बढ़ता है वोoka stal को प directamente मैं टोड़ता है तो friction तो प어 बढ़ता है तो tariffs को पाँमल मैं बढ़ता हम tu अगर मैं अगर अ तो जादा हू शे ना ए को दुई शे तो नहीं ऐस में object topple होगा before sliding इस case में, तो ये वाला case आगया अपना, जब इस तरह की condition बन रही है, और अगर mu less than h हो, तो इस case में toppling पहले होगी toppling before sliding, मतलब object slide नहीं करेगा, खड़ा-खड़े पलट जाएगा बस और अगर मान लो mu less than a by h से, mu less less than होने का मतलब कि friction का effect कम है तो object slide करना शुरू कर देगा slide करना शुरू कर देगा, friction कम हो बचानी पाएगा, लेकिन friction कम है तो एक अच्छी बात भी हो रही है, पलटेगा नहीं क्योंकि पलटाने का काम friction नहीं कराता तो अगर mu less than h है तो इस case में sliding sliding हो जाएगी, but not toppling sliding but no toppling मतलब अंगल बढ़ाओगे तो उस case में पहले sliding start होगी sliding आप और अंगल बढ़ादो यह तो में उस critical condition की बात करी अगर आप इस condition में अंगल और बढ़ाते जाते हो तो बाद में topple भी हो जाएगा तो यहां पर sliding before toppling ऐसे लिखना आपनको आपनको toppling हो तो सकती है लेकिन sliding पहले होगी, तो sliding before toppling तो इस case में मेरा कॉनसा option हो जाएगा first option जो है वो correct है mu less than h, जाएगा topple before sliding गलत है mu greater than h, slide ना यह है गलत तो अपना और fourth भी गलत हो गया, fourth में तो mu बराबर h यह ना तो दोनों एक साथ condition आएगी फिर mu बराबर h पर जैसे वो slide होगा उसे time पर topple उन एक condition में आजाएगी तो यह अपना eighth question अब आता अपना ninth question ninth question में आपको बोलाए कि एक निकाय के सभी करना एक system में जो इतने भी particle है सारे origins है r distance तो देखो r distance का एक circle बना दो हमें पता है कि center of mass कभी भी उस circle की boundary से बाहर नहीं होगा अब जितने भी particle of system के मानते हो यहाँ हो सकता है यहाँ हो सकता है कहीं भी हो सकता है अब center of mass जो है वो हमेशा रहेगा तो system के अंदर ऐसे सोचो जैसे किसी देश की capital जो होती है किसी देश की राजधानी जो होती है उस देश के अंदर होती है उस देश के बाहर तो नहीं हो सकती है कोई देश यहाँ पर और उसकी राजधानी यहाँ है ऐसा तो नहीं होगा ना राजधानी कोने में हो सकती है बीच में हो सकती है, इधर हो सकती है, इधर हो सकती है, पर रहेगी हो सिस्टम के अंदर, तो उसी दर ऐसे center of mass भी रहेगा system की boundary के अंदर, system की boundary कहा तक है, यहां तक है, तो इसका मतलब center of mass जो है वो r पे भी हो सकता है, या center of mass जो है वो R के बज़ाए R से कम पे भी हो सकता है confirm R पे होगा हम यह confirm नहीं कह सकते R से जादा तो होने का सवाल ही नहीं है तो अपना यह क्यों option आएगा second option है ना बच्चों? तो 9 पना second option यहां correct हो जाएगा फिर इसके बाद आता अपना 10th question लास्ट जो है से क्यों में इन उनने बोला है कि एक uniform square जो है इसको प्लेस किया आपनने horizontal surface पे और horizontal force F is applied on it to a distance H above the center. देखो यहां पर जब तक surface smooth चल रही है ना surface smooth होने की वज़े से क्या है कि कहीं कोई friction नहीं है तो इसका मतलब आप चाहे force कहीं भी लगा दो है ना H distance उपर लगा दो अब फोर्स जो है वो घुमाने का काम कर रहा है sorry चलाने का काम कर रहा है और घुमाने का काम भी कर रहा है तो मैं टॉर्क भी जनरेट करेगा अब इस केस में टॉर्क कितना आएगा वो तो H पी टॉर्क जो है ना तो टॉर्क जो आएगा वो F into H आजाएगा तो alpha आजाएगा F into H divide by inertia यह तो alpha है यह लेकिन यह बोल रहे है कि acceleration of center of mass center of mass को कभी भी alpha नहीं मिलेगा center of mass को क्योंकि rotation तो को alpha की वज़े से यहाँ कोई additional acceleration नहीं मिलेगा center of mass को एक्सेलर्जन मिलेगा जो linear acceleration होता हमोगा यह alpha वाला alpha की वादे से च्छेलर्जन मिलता वो other points को मिलता है tengenctiel acceleration mm Ass i0 ms लेकिन centre of mass को यति मिलेगा तो centre of mass का जो net acceleration होगा वो केवल और केवल कॉनसा वाला होगा translational motion वाला जो acceleration यह वो ac translational है ना बाकि और कोई सको मिलेगा नहीं तो इस case में बाकि झौ सारे गाटम चाहिए नहीं तो इसका केवल ac translational अब translational acceleration कैसे लिखते हैं f net divided by mass net तो mass net f by m तो इसमें कहीं h आ रहा है क्या नहीं आ रहा है तो center of mass को धियान रखना कि एवल linear acceleration मिलेगा और वो force जाहे कहीं भी लगाओ जाहे उपर लगाओ या नीचे लगाओ center of mass का acceleration fix रहेगा f by m ओके तो यह h पर depend नहीं कर रहा है तो अपना कौनस option हो जाएगा fourth option यहां correct हो जाएगा ओके बच्चों तो note करें यहां तक बच्चों अपना paragraph आता है इसमें आपको एक देखो spring की natural length कितनी दी गई आपको natural length दी गई इस spring की r by 2 spring constant टेके अब देखो यहां पर इसको अपनने center से r by 2 height पर से बांदा हुआ है तो यह जो length है यह natural plus extended कुछ हो सकती है तो फिलालतों में यह length निकालता हूँ L यह L कितना आएगा देखो sin theta इस triangle में क्या बनागा राइट अगल ट्रेंगल बनागा न इस triangle में sin theta आएगा मेरे पास sin theta जाएगा sorry cos theta cos theta क्या जाएगा यहां पर मेरे पास इस triangle में cos theta आएगा r by 2 divide by r इसका अगल थीटा कितना है 60 degree L क्या आजाएगा यह आजाएगा r sin 60 इसका अगल रूट 3 by 2 r तो जो x आएगा वो कितना आएगा बच्चों जो extension आएगा spring का वो आजाएगा L minus L naught L कितना है यह है root 3 by 2 r minus of r by 2 इसका मतलब root 3 minus 1 r by 2 यह है extension ठीके बच्चों यह तो मैंने spring का extension निकाला अब इसी में जब देखो spring extended तो वो force भी तो लगाएगी तो यहाँ spring ने कुछ force लगाया होगा यह spring का force इधर आया होगा fs इस तरह से इस fs के दो component करेंगे देखो यह angle अगर 60 थीटा तो यह कितना और आएगा 30 फिर इसका एक component जो tangential आएगा वो आएगा f sin 30 fs sin 30 तो यहाँ पर जो मेरे पास component आ रहा है वो आ रहा है fs sin 30 तो fs sin 30 ने कि fs by 2 इसी तरह से बच्चों यहाँ पर एक mg force भी लगेगा तो यह mg force ऐसे लगेगा यह थीटा है तो यह भी थीटा तो इस case में यहाँ पर mg का जो tangential component आएगा वो कौन सा आएगा वो आएगा मेरे पास mg cos theta यह थीटा हीदर आएगा तो sin theta हो जाएगा तो यहाँ पर मेरे पास कौन कौन से component आ रहे था एक तो mg sin 60 आएगा और यहाँ पर मेरे पास आएगा fs sin 30 तो यहाँ पर तो यहाँ पर तेखो 80 हो जाएगा मेरे पास f tangential net by mass ओके यह हो जाएगा मेरे पास net अब f tangential net कितना होगा f tangential net होगा मेरे पास देखो एक तो आएगा mg का sin 60 component माइनस इसमें से मैं करना होगा किसको mg sin 60 component सा ना देखो यह वाला यहाँ पर यह अंगल थीटा है तो यह थीटा तो mg का यह component cos थीटा तो इधर वाला component sin थीटा sin थीटा से मतलब sin 60 तो यह mg sin 60 माइनस fs का कौन सा component आएगा fs sin 30 upon m तो यह कौन सा आएगा g root 3 by 2 minus k x x है root 3 minus 1 r by 2 और 1 by 2 upon m तो यह हो जाएगा मेरे पास g root 3 by 2 minus of k r upon 4 m root 3 minus 1 यह हो जाएगा मेरे पास tangential acceleration तो एक बार देखते tangential acceleration कितना आ रहा है तो g root 3 by 2 minus k r upon 4 m root 3 minus 1 आ गया अब इसमें radial acceleration पूछा है देखो हमने जब इसको force initial कितना हो जाएगा 0 तो centripetal force के लिए calculation नहीं करना है कि बल देख लो speed 0 इसका मतलब centripetal force 0 है तो यह radial acceleration वाला option जो है वो तो गलत है यह इस पर स्रेकी वाला से भी जाएगा बाकी तो होई गया अपना ठीके बच्चो तो इस तरह से यहाँ पर first option का रेक्ट 11 का एक बाइस का solution नोट कर लें आप फिर आता है 12th 12th में देखो आपको यहाँ पर यह बोलाए कि A पर जो है यह topmost point पर track में है अना the block is slowly pushed from rest at the highest point when the spring is staged in horizontal state तो देखो यहाँ पर जो horizontal state है ना वहाँ पर point A बोल दिया उसको है na horizontal state वाले point को यह बोला है यह बोल रहे है कि इस case में spring की stored energy कितनी है तो spring की stored energy के लिए simple सा formula क्या हो जाएगा मेरे पास u equals to half k x square half k x की value कितनी थी बेटा root 3 minus 1 r by 2 chi square तो यह जाएगा कि r square by 8 और root 3 minus 1 whole square तो second option correct हो जाएगा spring की energy वाला ठीके अब यह बोल रहे है कि gravitational potential energy u 0 at theta equals to 0 is mg r अब theta की value 0 हो देगो theta क्या है बाकि option चेक करते हैं theta यहाँ पर अगर 0 है तो theta 0 तो object यहाँ हो जाएगा object यहाँ होगा तो इसकी total height कितनी हो जाएगी r अब इसमें इनों ने जो अपनको option दिया एक और और gravitational potential g taking u equals to 0 at theta equals to 0 अब theta equals to 0 पर u को अगर मैं 0 मानता हूँ पर यहाँ पर जो potential g उसको मैं 0 मानूंगा तो इस case में gravitational potential g जब वो यहाँ पर है तो देखो अगर वहाँ 0 माना तो उससे भी कम energy आएगी है तो यह energy कितनी आएगी mg r by 2 minus क्योंकि वहाँ अगर 0 तो उससे नीचे वाली position पर negative आएगी तो अगर यह energy में theta 0 पर अगर 0 मानता हूँ तो इस वाली position पर energy इतनी नहीं आएगी यह आएगी minus mg r by 2 ओके बच्चों तो यह इस a position की energy तो यह बाकी options तो गरत हो गए अपना option कौन सा गरेक्ट है second फिर इस क्या दाता है 13 question paragraph 2 पर आजाते है paragraph 2 में आपको बोला है कि mass of 10 m is dropped from on the ground from a height of 10 meter rebounds to height this अब एक mass को अपन ने h initial height कितनी दियो है 10 meter drop करा, drop करने के बाद यह पलट के कितनी height तक गया 2.5 meter तो इस case में e की value क्या होती है यह देखो h-डेश जो होता है यह मानलो h-डेश हाइट है तो h-डेश क्या होता है e square h यह होता है h-डेश e square कितना हो जाएगा e square अब जाको यहाँ आपकी e हमें बताना है तो e हो जाएगा मेरे पास h-डेश अपॉन h h-डेश कितना हो जाएगा 2.5 अपॉन 10 1 by 2 e की value 1 by 2 हो जाएगी ठीके अब जैसे e की value 1 by 2 हुई एक तो यह option भी अपना बन जाएगा जो 13 को 14 वाला उसमें e कुछ आप से तो एक बाद पूरा solve करते हैं अब जैसे आपको 13 में यह बोल रहे है कि force क्या होगा ground और bowl के बीच में तो यहाँ पर आपको contact time दिया हुआ है कितना दिया हुआ है 0.01 second ठीके तो यहाँ पर जो force होगा वो होगा delta P by delta T delta P कैसे निकालो को बेटा m v final minus v initial और यह धियान रखना momentum हमेशे एक vector होता है divide by delta T तो mass कितना दिया है 10 gram तो 10 gram को लिखो minus 3 v final दो को यहाँ v final जो v dash है उसकी बात कर रहा हूँ तो v dash को मैं कैसे लिखूँगा यह हो जाएगा 2g h dash और यहाँ जो v आएगा वो कितना आएगा 2g h तो इन दोनों को जब मैं यहाँ लिखूँगा तो v dash minus of minus v divide by delta T तो यह धाएगा 10 to the power minus 2 2g 2.5 minus और minus मिलके plus तो यह हो जाएगा 2g 10 ओके और यह हो जाएगा इदर delta T कितना 0.01 तो इसको तो हटा दो यह कितना आजाएगा मेरे पास 5g और यह आजाएगा मेरे पास 5g यहने की root 50 plus यह आएगा मेरे पास 2 root 50 यह कितना है 200 है ना तो 200 को मैंसे 4 को बार निकाल के 50 अंदर लिख दो तो 4 का square root 2 आज बाहर आजाएगा तो यह जाएगा 3 root 50 3 50 को में लिखूंगा 25 into 2 तो 25 का 5 बाहर आएगा तो यह जाएगा 15 root 2 तो overall आजाएगा 15 root 2 मेरा answer तो एक तो impulsive force पूचा है वो तो हो गया 15 root 2 फिर इसके बाद आप से पूचा है coefficient of restitution कितना है वो जाएगा half तो यह half हो गया फिर इसके बाद आप से अगला पूचा है कि second टक्कर के बाद वो कितनी height हो जाएगा फिर फिर टक्कर में इतनी height गया तो second टक्कर के बाद h double dash कितना आएगा h double dash हो जाएगा e square का वापस h dash का वापस e square times तो e square यहने की 1 by 2 का square और h dash कितना आथा 2.5 तो जाएगा 2 divided by 4 यहने की 10 by 16 तो 10 by 16 मेरा answer हो जाएगा यह वाला तो इस question का answer हो जाएगा 10 by 16 ओके तो यह 10 by 16 हो जाएगा 15 का answer ओके बच्चों नौट कर रही हाँ तक फिर इसके बच्चों अपना आता है अगला अपना section B यहने की more than one choice का अपना question आता है first इसमें आपको बोला है कि इस्ट की तरफ जाते हुए एक train में V speed से train जा रही है इसमें एक object को अपन एक surface पे इस speed V speed से गुमा रहे है V speed जो है वो train की relative additional जो अपन ने दी है तो देखो यहाँ पर यह तो system मानलो यह circular path है पूरा system V की speed से आगे जा रहा है यह train अपन इसको top view से देखते है अब जब इसमें object खुद circular motion कर रहा है तो इसकी देखो यहाँ speed V होगी यहाँ speed V होगी यहाँ speed V और यहाँ speed V तो इसकी total speed देखो इस instant पे कि तो जाएगी V तो train की relative और ground train खुद V से जा रही total speed 2V यहाँ हो जाएगी 0 यहाँ हो जाएगी root 2V और यहाँ हो जाएगी root 2V तो इसका मतलब इसके maximum speed of wobb is 2V in ground frame, सही बात है फिर इसके बाद यहाँ पर यह बोल रहे है कि tension कितना होगा centripetal जो string यहाँ है तो tension यहाँ पर जो train है वो constant speed से जा रही है इसलिए कोई pseudo force नहीं लगेगा constant velocity है तो कोई pseudo force नहीं है अब कोई pseudo force नहीं है इसका मतलब यहाँ पर जो tension है वो केवल इसको train की frame में केवल एक acceleration प्रोवाइड करेगा centripetal acceleration तो tension क्या प्रोवाइड करेगा इसको mv square by L सारे मोर टाइम पर इतना ही इसमें रहेगा क्योंकि यहाँ पर जो radius है वो तो L के बराबर दी हुई है तो pseudo force नहीं लग रहा है इसलिए tension cable required centripetal force mv square by L प्रोवाइड करेगा ओके बच्चों तो इसका first और third जो है वो correct हो जाएगा ओके बटा अब इसमें fourth option हो पढ़ लेते है maximum speed जो है वो second question अब second question में आपको यहाँ पर देखो bob two mass दिये में m और 3m यह collide करते है horizontal surface, frictionless surface पर before collision mass इसकी speed इस तरह से दी गई हो और बाद में क्या हो रहा है 3m जो है वो यहाँ theta angle पर टकराता है बाद में क्या होता है 3m जो है वो तो rest पर आ गया और m वाला जो है वो v2 speed से जा रहा है और यहाँ पर sin theta कितना दिया वह है 3 by 5 इसका मतलब theta कितना हो जाएगा 37 अब देखो बच्चों यहाँ पर theta 37 है और साथ में देखो यह system है ना इसमें momentum तो constant रहेगा तो x direction में momentum सेम रहेगा, x direction का momentum change नहीं होगा तो p x constant इसका मतलब पहले x direction में momentum कौन सा था यह था मेरे पास 3m 5 by 12 v naught cos theta बात में x direction का momentum किसके पास है केवल m v2 तो m से मुड़ा दो यह हो जाएगा 15 by 12 v naught cos theta कितना हो जाएगा cos theta हो जाएगा मेरे पास 4 by 5 और 7 में 3 भी है v2 ठीके तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा मेरे पास 3m 5 v by 12 cos theta cos theta आगा मेरे पास cos theta 4 by 5 हो गया sorry यह 5 आएगा न 15 नहीं आएगा और v2 तो इसको देखो काट ओगे तो 5 से 5 cancel out 4 3 12 cancel out तो v2 कितना हो जाएगा v0 यह तो हो गया मेरे पास v2 अब इसके आद v1 की हम बात करें तो देखो यहाँ पर 3m 5 by 12 v0 sin theta x y direction में momentum same रखना आपको तो py जो है इसको constant रखेंगे और इसमें इनिशली y direction का momentum क्या है minus में तो यह plus में और minus का m v1 बाद में क्या है 0 है क्योंकि y direction जो कोई भी particle motion नहीं कर रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर v1 हो जाएगा मेरे पास 3 5 by 12 m same कट जाएगा sin theta हो जाएगा 3 by 5 तो यह जाएगा 3 by 4 v0 तो speed of m1 mass v1 कितना आजाएगा v1 तो आजाएगा 3 by 4 v2 कितना आजाएगा v2 आजाएगा मेरे पास v0 बस तो मेरा 1st और 4th यहाँ correct हो जाएगे 2nd question के लिए ओगे बच्चों note करें फिर इसके बाद आता है मेरे पास 3rd question इसमें बोल रहा है कि एक experiment के दोरान ideal case जो है वो इस rule को follow करती row density है तो देखो p square row को में क्या लिए सकता हूं mass by volume तो यह हो जाएगा mass by volume is constant तो मैं ऐसे वो सकता हूं p square v is constant अब अपने क्या कर रहा है यहाँ पर इसका जो expand हुई ना तो गनत तो इसका density row by 2 हो जाती है तो density row by 2 होने का मतलब row dash जो है वो row by 2 है इसका मतलब v dash कितना हो जाएगा 2v volume double होगा तभी density आदी होगी तो अब यहाँ पर volume आगर double करेंगे तो को यहाँ पर pt graph के बारे में बात करेंगे तो pt graph में देखते है p और t में graph बनाना तो v square इसको लिख दिया मैंने n r t upon p is constant हैना इसी में मैंने v को n r t upon p लिख दिया तो यह दाएगा p t ka multiple constant अब देखो प्रेशर कितना होगा changes to root 2p गलत है temperature changes root 2t यह भी गलत है pt graph जो है pt graph यहाँ पर कितना हो जाएगा पर्वले न यह भी नहीं होगा तो अती पर्वले होगा बिल्कुल सही बात है fourth option तो सही अपना तो इसमें अपना कौन सा option आजाएगा बिटा इसमें अपना हो आजाएगा fourth option अब temperature की और बात कर लें तो temperature कितना होगा temperature अभी temperature चेक नहीं कियाना अपने अभी तो मैंने खाली temperature relation निकाला था अब देखो pressure जो है वो अपनने कितना किया p by root 2 तो p by root 2 t dash is p into t इसका अदर t dash कितना हो जाएगा root 2 t तो t dash जो है वो root 2 t मतलब यह सही हो गया अपना second option तो अपना कौन कौनस option सही है इसमें second और fourth सही है ओके बच्चों note करें यहां तक बच्चों यहां पर fourth question में आपको वोला है वंडी collision होती है दो पार्टिकल हो भी की जिसमें b stationary और a का momentum जो है वो पहले तो p है और बाद में p minus j है हना तो इस case में a का momentum देखो आपको पहले कितना दिया है p b का momentum कितना है 0 before बाद में इसका कितना है p minus j तो momentum of b कितना आएगा j के बराबर क्यों कि momentum conservation होना चाहिए तो इसका मतलब इसका momentum जो है वो a का अगर p minus j है तो b का कितना होना चाहिए j होना चाहिए तो सबसे पहले तो b का जो total momentum of a plus b system is p before and after the impact यहां तक तो सही है लेकिन p minus j during the impact during the impact भी ध्यान रखना momentum change नहीं होता है collision में हर instant पे momentum जो है वो same रहता है तो यहां पर before and after भी पी रहेगा साथ में during the impact भी p ही रहेगा तो यह तो गलत हो गया यह बाद वाली लाइन गलत लिग इसमें तक करके दोरान p minus j है यह गलत है during the impact a give impulse j to b सही बात है इसमें यहां पर देखो momentum में कितना change आया जीरो से j का change होगा तो impulse कितना हो जाएगा b को जो impulse मिलेगा वो जाएगा delta pb j minus 0 इसका मतलब b को कितना impulse मिला j coefficient of restitution कैसे निकालेंगे पिटा coefficient of restitution देखो अपर निकालते हैं v separation by v approach अब v separation और v approach separation speed कितनी है मेरे पास देखो यहां पर mass जो है इनके same identical object बोल है तो separation speed हो जाएगी मेरे पास pb upon m minus p a upon m divide by p a upon m यह हो जाएगा मेरे पास j by m p minus j by m upon p by m तो यह हो जाएगा मेरे पास 2j minus p upon p तो यह हो जाएगा 2j by p minus 1 यह coefficient of restitution की value तो मेरा यहां पर कौन सा option हो जाएगा बेटा सही 4th का हो जाएगा मेरे पास 2nd और 3rd correct चलो not करें बेटा solution को अगला आता है 5th question 5th question में देखे बच्चों आपको एक one mole gaze के लिए a से c तक आप इस तरह से लेके जाते हो तो आपको a b c प्रक्रम के लिए कुछ चीज़े बताने एक तो work done change in internal यह सब बताना है ठीके तो सबसे पहले a b की बात करता हूं a b में देखो pressure constant रखते है volume double कर रहा है तो delta q a b कितना हो जाएगा delta q a b हो जाएगा n c p delta t n कितना हो जाएगा मेरे पास 1 c p ideal monatomic दिया मैंना तो c p हो जाएगा 5 by 2 r delta t सबसे पहले देखो यहाँ initial temperature को अगर मैं t note मानता हूं तो यहाँ देखो pressure constant रखके volume double किया तो temperature double फिर volume constant रखके pressure double किया तो temperature उसका भी double मदलब यह final temperature कितना हो जाएगा 4 t note तो यह हो जाएगा मेरे पास 4 t note minus t note sorry a से b के लिए बताना तो a से b के लिए 2 t note minus t note कितना होगे बिटाए यह हो जाएगा मेरे पास 5 by 2 2 r t note अपने सारा option r t note में कोई दिखकत नहीं अब इसके बाद w a से b अगर अगर अपन निकालेंगे तो वो क्या उड़ाएगा p 0 delta v यहनि कि p 0 2 v 0 minus v 0 p 0 v 0 इसको में ले सकता हो r t 0 n की value 1 है तो यह a से b cover का गया अब आपको यहाँ पर b से c के लिए बात करते हैं यह तो अपनने a से b के लिए बात करी थी b से c में देखना यहाँ पर क्या है volume जो है वो constant है इसका मतलब b से c का work 0 फिर delta q b से c में उतनी होगी जितनी delta u होगा b से c में तो यह हो जाएगा मेरे पास n c v delta t n 3 by 2 r delta t हो जाएगा 4 t naught minus t naught तो यह हो जाएगा 4 t naught minus 2 t naught यहने कि 2 से 2 खतम तो 3 r t naught यह तो हो गया delta q अब यहाँ पर total आपको क्या बताना है work done by gas work done by gas तो केवल एक ही process में आएगा a से b में b से c का तो work 0 हो जाएगा तो यहाँ पर work done by gas तो r t naught है बिल्कु सही बात है यह बोल रहे है internal energy का change कितना हुआ internal energy में देखो final change निकालना है ना तो delta u net के लिए क्या करोगे 1 cv 3 by 2 r और final delta t ले लो 4 t naught minus t naught तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास total change in internal हो जाएगा 9 by 2 r t naught तो total internal का change इतना ना हो करके हो जाएगा 9 by 2 r t naught फिर इसके बाद मेरे पास आता है तो अपना यह वाला option तो गलत हो जाएगा heat absorbed by the gas अब heat absorbed कितनी होगी देखो दोनों process की heat को add करो 5 by 2 r t naught और 3 r t naught तो 5 by 2 यह हो जाएगा 11 r t naught सही बात है और heat absorbed by gas तो यह है अपना first और third case में option correct बन जाएगा ओके बच्चो note करें इसको फिर इसके बाद आता है six question six में आपको वो लाए कि thermally insulated chamber thermally insulated chamber है मतलब यहाँ पर जो भी heat है delta q net वो तो zero हो जाएगा है ना मतलब यहाँ पर अपने बाहर से दिवारों से कोई heat flow नहीं होगा अब two V naught is divided by frictionless piston of area s into two equal parts A and B अब इसमें A और B में divide किया तो यह volume है V naught और यह भी volume कितना रहा होगा V naught ठीके B part में जो है वो vacuum है शुरुआत में यह प्रेशर नहीं है है ना तो यहाँ पे तो vacuum दिया हुआ है फिर उसके बाद massless spring यहाँ जोड रखिये इनिशली अब चेंबर को अपन एको expand करते हैं दो को शुरुआत में इसको यहाँ लाके जस्ट एक instant के लिए यहाँ लाके इसको रुका अपनने पकड़ावा भी अब अब आपनने इसको और रिलीज कर दिया, रिलीज कर दिया है को यहाँ रोकने के लिए कोई pressure तो नहीं जब कि गेस यहाँ से continuously pressure लगा रही है तो गेस जब pressure लगा रही है तो इसका प्रेशर की वज़ए से यह piston जो है वो आगे मूँ करेगा piston आगे मुह करेगा मानलिया piston जो है वो कितना सरका होगा इन्होंने बोला कि X naught distance तक गया होगा तो अब इसी बात इसका volume बढ़ेगा तो volume यहाँ V-डेश हो जाएगा pressure P-डेश और temperature मानलिया T-डेश और यह spring में क्या जाएगा बेटा compression हमें पता है कि spring में जो total energy है sorry spring पे जो piston का total work done है वो कितना 0 क्योंकि piston यहाँ भी rest में था और अब भी piston rest में तो इस case में piston rest में इसका मतलब net work किस पे piston पे 0 है तो piston at rest इसका मतलब W net is 0 अब W net 0 होने का मतलब क्या हो जाएगा मेरे पास किस पे on piston अब piston पे work किस किस ने किया piston पे work किया एक तो gas ने और piston पे work किया spring ने मिला के 0 piston पे जो gas ने work किया minus spring का work spring का work खुद negative है half k x square तो इसका मतलब W net gas का work भी कितना आजाएगा half k x naught square यह आजाएगा gas का work तो work done by gas इतना हो गया जब finally यह system stable होगा जब piston stable होगा तो जितना यहां से spring force लगेगा उतना ही यहां से gas का भी force लगेगा तो stable position में तो को rest में होने का मतलब एक और चीज क्या हो जाएगी F net 0 तो F net 0 ने का मतलब pressure P dash into area भाई यह force आप कैसे निकालोगे यह force आएगा P dash into area को इन्होंने क्या S बोलावा है ना तो यहां पर यह piston less friction का जो area वो S है तो P net into S यहां आजाएगा तो P net S is K X naught तो P dash कितना हो जाएगा मेरे पास final pressure हो जाएगा K X naught upon S अब इस case में देखो अपने system को कहीं से इसको heat नहीं दी heat नहीं दी इसका मतलब जो delta Q net वो 0 है तो delta U कितना हो जाएगा minus W अब देखो volume बढ़ रहा है मतलब work done by case positive है तो delta U किया हो जाएगा negative तो यहाँ पर इतना ही इसमें internal में loss आएगा तो इस case में delta U change in internal energy is half K X naught square सही बात है पर जितना वर किया उतना ही change आया यह ज्यान रखना है यह negative change है और temperature of gas is decreased यह भी बात सही कि gas का temperature जो है वो घटेगा तो इस case में अपने चारो option यहाँ सही बेट रहे है है ना change की बात करी तो अपना third option भी सही कि change तो हुआ इतना हाँ वो घटने वाला change है पर change के form में तो answer इतने आएगा ओके बच्चों तो change का मतलब यहाँ केवल value बता रहा है change की value इतनी है ओके बच्चों तो यह 6th question यहाँ complete होता है बच्चों हमारा 7th question यहाँ शुरू होता है 7th question में आपको एक uniform rod जिसके length L है और mass 2M है ध्यान रखना massless नहीं है rest on a smooth horizontal table point mass aim moving horizontally at right angle to the rod add with velocity V collide with one end of rod and stick to it तो एक particle इससे चिपक जाता है तो अपन को यहाँ इस system को solve करना है सबसे पहले तो एक system में एक rod है जिसका mass कितना दियावा है 2M length L एक particle यहाँ इसकी एक end पे आता है V node speed से टकराता है M mass का particle और इस पे फिर चिपक जाता है देखो बच्चों इस case में जब इस चिपक जाएगा तो system का center of mass कहा आएगा rod का center of mass तो यहाँ है ना यह पूरा 2M तो में यहाँ मानूँगा यह M जो है वो यहाँ आजाएगा तो जब यह particle इस पे स्टिक होगा तो इस system का center of mass देखो यहाँ particle चिपक गया 1M यह 1 2M यह तो center of mass तो भारी mass की तरफ होता है और यह separation कितना हो जाएगा L by 2 तो इस case में जैसे यह separation L by 2 होगा यहाँ पर यह जो system है वो किस point के about घुमेगा यह system घुमेगा अपने पास इस point के about घुमना शुरू कर देगा यह हो जाएगा center of mass किसका system का तो system के center of mass से finally फिर यह distance कितनी आजाएगी ratio 2s to 1 हो जाएगा तो यह आजाएगा L 2 L by 6 और इधर आजाएगा L by 6 total distance कितनी आजाएगे L by 2 दोनों को जोडने पर अब सबसे पहले आपको यहाँ पर angular momentum conservation की equation लगा रहे है तो L initial equals to L final L initial दगो सबसे पहले system का final आई है ना वो आई कितना आएगा system का final आई जो आएगा वो आएगा मेरे पास M 2 L square by 6 देखो इस point का बाउट rotation रहा है इसी का बाउट आपको moment of inertia बताना है तो इस point का बाउट moment of inertia बताने के लिए 2 L by 6 का square अब rod का कैसे बताओगे 2 M L square by 12 plus 2 M into D square यह D कितना है L by 6 तो यह आजाएगा मेरे पास M L square by 9 M L square by 6 M L square by 18 तो यहाँ देखो 18 L से में आएगा तो यह आएगा 2 plus 3 plus 1 M L square तो यह आजाएगा moment of inertia M L square by 6 यह तो system का final inertia अब L initial कितना है मेरे पास L initial है M V naught L अब initial moment हो जाएगा M V naught L by 2 L by 6 और final moment हो जाएगा तो ओमेगा इस केस में आजाएगा 2 V naught upon L एक बार देखें कैलकुलेशन को इसके बाद आपको क्या पूछा है इनोंने तो initial momentum में M V final momentum भी उतने ही होना चाहिए तो finally system का mass कितना है 2 M plus M V dash is M V naught तो V dash कितना हो जाएगा V naught by 3 तो यहाँ पे final kinetic energy में दोनों तरह की energy आएगी translational और rotational तो translational energy कितने हो जाएगी half 3 M V naught by 3 square plus rotational energy कितने आएगी half I omega square तो half M L square by 3 omega square, omega कितना आजाएगा अपना यह omega आजाएगा V naught by L square अब इसको solve करोगे तो यहाएगा M V naught square by 6 plus M V naught square by 6 तो यह कौनसी वाली आएगी translational 3 से 3 तो 6 बचेगा इधर आजाएगा मेरे पास M V naught square by 6 तो M V naught square by 6 और M V naught square by 6 यहने कि M V naught square by 3 अब K initial और K final में difference देखो K initial जाएगा तो delta K क्या हो जाएगा K initial minus K final 1 by 2 minus 1 by 3 कितना होता है 1 by 6 होता है तो M V naught square by 6 इतना loss हो जाएगा kinetic energy में तो M V naught square by 6 यह पूरे system की energy का loss हो जाएगा ध्यान रखना बच्चों आपको यहाँ पे जो system बनाना टकर के बाद जो system बनता है तो इस तरह से आपका first or third दोनों option यहाँ सही है ओके बच्चों next 8 पे आते हैं पन 8 में आपको यह body of mass 1 kg start moving from raised at t equals to 0 in circular path of radius r kinetic energy का function दियावाए देखो half M V square कितना दियावाए 2 T square तो M की value 1 दियावाए तो 1 इदर 1 by 2 1 V square is 2 T square तो V आजाएगा यहाँ पर 2 T ठीके velocity 2 T आते ही अब आपके पास देखो tangential acceleration क्या हो जाएगा dV by dt तो यह आएगा 2 इसके बाद जो centripetal acceleration है centripetal acceleration कैसे निकालते हैं V square by r तो V square by r से ही कितना हो जाएगा 2 T का square upon r यहने कि 4 T square upon r r की value कितना है 8 तो T square by 8 यह आजाएगा अपने पास centripetal acceleration अब यहाँ पर सबसे बहुत है तो tangential acceleration ही मोल रहे है 4 है 4 नहीं बाद टेंगे टेंगे तो 2 है तो यह तो गलत हो गया power of all forces T equals to 2 is 8 volt अब देखो power यहाँ पर centripetal force के हमेशे जीरू आती इसका work done तो जीरू आता है क्योंकि displacement या velocity के perpendicular होता है तो power जो आएगी वो केवल किसकी आएगी F tangential dot velocity और F centripetal dot velocity tangential force हो जाएगा M 80 into V और यह हो जाएगा 0 क्योंकि centripetal force हमेशे वेलोसिटी के perpendicular होता है अब M 80 तो M की जगे तो 1 T square by 8 V कितना आ रहा है 2 T 0 अब यहाँ पर यह आएगा मेरे पास T cube by 4 power इतनी आएगी न अब T cube अब अब अपन को T कितना रखना है 2 second तो 2 second पर power बताना है तो 2 की power 3 divided by 4 यहने की 8 divided by 4 यहने की 2 second तो 2 second sorry 2 की power M 80 कितना आए था मेरे पास 80 sorry यह तो अपना centripetal था ना 80 तो मेरे पास 2 fix था तो यह आजाएगा मेरे पास यह आजाएगा 4 T अब 4 T की value 2 डाल तो यह कितना आजाएगा 8 watt तो power जो है वो 8 watt आजाएगी यह option सही आजाएगा यह बोल रहे है first round जो है वो 2 second अच्छा आपनको गलत कथन बताना है ध्यान रटना incorrect पूछा है यहाँ पे तो incorrect मतलब पहला option incorrect है अभी मैं यहाँ पे option ने टिकर रहा हूँ यह तो सही चीज दी हुई है यह गलत दी आवा है पहला round 2 second बात complete होगा तो पहले round में देखो displacement equals to half 80 into t square displacement कितना 2 pi r का cover करवाना है half 80 कितना है 2 और t square तो t हो जाएगा मेरे पास 2 pi 8 यहने क्यों जाएगा 4 root pi तो time लगेगा 4 root pi तो यह भी गलत हो गया यहाँ 4 root pi आना चाहिए यहाँ भी 2 आना चाहिए था तो यह दोनों option गलत हैं अभी अपने तो यह गलत हो गया tangential force जो है वो कितना आएगा t equals to 2 पे तो f tangential हो जाएगा mass into 80 mass दिया है 180 दिया है 2 तो tangential force आएगा 2 जबकि इन्होंने कह दिया है 4 दिया है तो यह भी गलत हो गया मेरे पास तो यह 2 आना चाहिए था अब इन्होंने गलत पूछें कि गलत option कौन सा है तो first गलत है third गलत है fourth गलत है first, third, fourth गलत है इसलिए सही है क्योंकि गलत चीज़ें पूछी थे इन्होंने अगला आता अपना eighth के बाद ninth question ninth question आपको बोला smooth is fair a and b of mass 4 kg and 8 kg move with velocities 9 and 3 in opposite direction if a rebounds with velocity 1 meter per second after head-on collision with v तो यहाँ पे तोड़ा सा यहाँ system अपन ड्रो कर देते है 4 kg का object जो है वो 9 की speed से जा रहा है 8 kg का object जो है वो opposite direction में 3 की speed से आ रहा है ठीके अब इसके बाद यह बोलने कि a rebounds 1 second 1 meter per second तो यह 1 से rebound हुआ a after collision तो b की speed क्या होगी चलो पहले तो b की speed पता करते है माल लिया v रही होगी तो p initial और p final सेम होना चाहिए तो 9 into 4 8 into minus 3 4 into minus 1 और 8 into v dash या v तो यहां पर यह हो जाएगा मेरे पास 9.388 चोईस बारा तो बारा पैसे आप बारा चार सोला डिवाइट बाइट तो आ जाएगा तो velocity of despair भी after impact is 2 सही बात है e की value बताना है तो e की value होती है v separation by u approach v separation कितना हो जाएगा मेरे पास v minus minus 1 upon 9 यह 9 है न minus minus 3 तो जाएगा 2 minus of minus 1 9 9 plus 3 तो 2 plus 3 तो 3 by 12 1 by 4 तो 1 by 4 हो जाएगा मेरे पास coefficient of impact यह जो coefficient of restitution जिसको आप बोलते हो loss in kinetic energy अब system की initial kinetic energy निकाल लेते हैं तो system की initial kinetic energy कितनी आजाएगी मेरे पास half 4 9 square तो 9 square का 81 into 2 162 अना plus half 8 3 square तो 4 और 9 चोग 36 तो इतना जाएगा यह जाएगा 198 तो 198 तो initial energy final energy कैसे निकालोगे final energy के लिए देखो आपको लिखना पड़ेगा half 4 1 square plus half 8 2 square तो यह हो जाएगा 8, 2, 16 और 2, 18 18 joule final energy अब देखो 198 initial और final है 18 तो difference कितना आ रहा है 180 का इतना loss हो गया तो इस case में loss जो है वो 180 का और है first, second, third यहाँ पर तीन ओप्शन जो है वो अपने correct हो जाएंगे okay बच्चो इसके बाद आता अपने पास 10th question 10th question पर देखते क्या है 10th question पर आपको cylinder is rotated clockwise and lowered slowly और ने अब दो को यहाँ पर clockwise cylinder को घुमा के आपने एक surface पर रख दिया अब इसको अपने से clockwise घुमाया है तो सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा कि इसका mu कितना है 10.8 और थीटा कितना है 60 तो mu है 0.8 थीटा दिया 60 और थीटा 60 से 1060 कितना आजाएगा मेरे पास 1060 यहने कि 10 root 3 तो 1060 होता है root 3 यहने कि 1.732 10.732 हो 10 थीटा की value mu से जाएधा है na 10 थीटा की value mu से जाएधा होने का मतलब किया हुआ बेटा 10 थीटा की value mu से जाएधा Hour मतलब है कि mg sin थीटा जो है वो mu mg cos थीटा से jyadah है मतलब जैसे आप इसको रखोगे तो इसमें kinetic friction लगेगा मतलब F k act है ना अब इस case में देखो, जैसे आपने इसको रखा, इसमें कौन-कौन से force लग रहे हैं, एक तो mg sinθ लग रहा है, उधर से fk लग रहा है, अब fk क्यो लग रहा है, क्योंकि देखो contact point ऐसे slide हो रहा है, contact point का motion नीचे की तरफ है ना, surface की relative, तो friction उपर लग जाएगा, अब friction उपर ल सिलेंडर में नीचे की तरफ फोर्स जाएदा है ना, तो इसमें फ्रिक्शन उपर लग रहा है, लेकिन friction की वज़ए से सिलेंडर उपर नहीं जाएगा, सिलेंडर उपर जाने की कोशिश करवारा है, फ्रिक्शन लेकिन mg sinθ जाएदा है ना, इसलिए finally, सिलेंडर जो है वो, इसमें फ्रिक्शन जो है, वो पॉइंट टू का कोफिशिंट दिया वा है, और पूरा सिस्टम जो है वो फ्रिक्शन लेस सर्फेस पे, टोटल इस्टेंस कितनी 75 मिटर, अब यहां पर देखो यह बोलने की, यह जब यहां से यहां तक दूसरे सिरे तक आएगा, तो परसन जब यहां तक आया होगा, तो उसने, ग्राउंड मान लो, अगर एक्स डिस्टेंस पीछे कवर करेगा, तो परसन के वल कितना कवर करेगा, 75 माइनस X, इस केस में X डारेक्शन का नेट 4, 0, इसका मतलब डेल्टा X, CM, कितना आना चाहिए, 0, इसका मतलब M1 डेल्टा X X1 equals to M2 डेल्टा X2, खाली value wise बात कर रहा हूं मैं, यह न, M1 को ने, 50 kg का परसन कितना आ गया, 50 kg का परसन आ गया है, 75 माइनस X, 100 kg का प्लेंग कितना पीछे गया, X, तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास, यह हो जाएगा मेरे पास, 50 into 75 is 150 into X, X, ओके बच्चों, तो 50, X, 75 minus X तो यह गया, और 100 kg का प्लेंग जो है, वो खुद इधर आ गया, तो इस case में, X कितना आ जाएगा यहां से, यह आ जाएगा मेरे पास, 50 kg का परसन, 75 minus X आ गया यह, 100 kg का प्लेंग पीछे गया, तो यह 2 times cancel हो जाएगा, direct यही से cancel कर दो 2 times, तो इसका मतलब 2X, तो X कितना हो जाएगा मेरे पास, यह, 2X is 75 minus X, तो X कितना आ जाएगा, X आ जाएगा 25, मतलब प्लेंग कितना चलेगा, 25 चलेगा, तो displacement of plank आ जाएगा मेरे पास, 25, displacement of plank के बाद, person का जो displacement आएगा, वो आएगा, 70, sorry 50, क्योंकि total displacement 75 है, तो 50 जो है वो person का displacement है, total ground frame में, अब ground frame में person को acceleration किसकी वज़े से मिल रहा है, friction की वज़े से मिल रहा है, तो friction यहाँ पर जो maximum value हो सकती है, वो कितनी होगी, तो f as maximum जो होगा, वो हो जाएगा, mu m g by m से m खतम, तो यहाँ जाएगा 2, मतलब person को maximum acceleration 2 का मिलेगा, और उसको minimum time में जो है, वो 50 meter distance cover करना है, लेकिन वो बाद मे एक सिरे से दूसरे सिरे तक आता है, और उसके बात, minimum time उसको बताना है, लेकिन उसको साथ में रुकना भी है, और stop होना है दूसरे इंड पे, तो दूसरे इंड पे अगर इसको रुकना भी है, तो इसका मतलब देखो, यहाँ पर, अब इसको कुछ डिस्टेंस तो एक्सलरेशन से कवर करनी पड़ेगी फिर कुछ डिस्टेंस बाद इसको रुखना भी पड़ेगा क्योंकि 50 मिटर बाद जब वो दूसरे इंड पर पहुँच जा उसको कूदना नहीं है उसको खाली रुखना है तो इसका मदलब कुछ टाइम तक वो 2 के एक्सलरेशन से चलेगा बाद में 2 के रिटाड़ेशन से मिनिमम टाइम जब बताना हो तो हमेशा एक्सलरेटेड और रिटाड़ेट मोशन ही करवाना है constant velocity वाला part इसमें include नहीं करना है वो अगर include करोगे तो फिर time of motion बढ़ जाएगा ठीके? तो खाली accelerate करेगा और retard होगा यह विने VT graph बना दिया अब माल लिया T time तक अगर वो accelerate हुआ होगा तो T time है उसको retard होने में लगेगा क्यों? क्योंकि acceleration, retardation दोनों ही friction की वज़े से मिलेंगे maximum speed कितनी मिलेगी इसको इस दोरान? 2T अब यह जो total area है ग्राफ का VT graph का area वो क्या आजाएगा distance of person यह आजाएगा half T plus T और 2T की maximum speed और यह आना चाहिए 50 के equal तो इससे मेरे पास आजाएगा 2T और 2T तो 4T square is 50 into 2 तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास 100 by 24 तो 25 का root यह कितना आजाएगा 5 तो इस case में 5 आजाएगा मेरे पास T की value तो total time of motion कितना हो लगा person का जो time आएगा वो आएगा 2T तो 2T 2 into 5 बराबर 10 और आपको यहाँ पर lambda की terms में पूछा था ना तो यह बोल रहे है कि total time है 5 lambda इसको मैं 5 into lambda लिखूँ तो 5 into lambda इसको आप करोगे तो 5 into 2 तो लेमडा की जगे क्या आजाएगा 2 आजाएगा तो यहाँ मेरा integer क्या बन जाएगा 2 ओके बच्चों नौट करें यहाँ तक बच्चों यहाँ पर आपको second question हो बोला है कि एक vertical rod है इस rod में एक billy जो है ना वो इस billy इस rod को पकड़ के बीटे billy तो ऐसे बना दू बिल्ली है यह ना अभी रोड को पकड़ के ऐसे लटकी हुई इस पर अभी आपने क्या करा रोड जिस रसी से लटकी हुई थी ना उस रसी को अपने इसे काट दिया तो रोड गिरेगी ना तो billy को डर लगा कि अपन भी गिरने तो billy भागी उस रोड को ऐसे पकड़के उपर की तरफ तो billy जब ऑफर की तरफ बागी ठाही तो इस बोले है की ground की relative ग्राउट की relative भी रिल्ली रेस्ट पे है तो इस बिल्ली के लिए इसको पर रेस्ट सिप रखने के लिए को इता कि सपर लगना चाही बिल्ली का mg , Mg कैट उसको कोई तो बैलेंस करेगा वह कौन सा force होगा, friction force, क्योंकि friction जो rod और billy की, देखो अपन चलते हैं, billy भी जब इसे हाथ से यूँ करेगी, तो friction की वज़े से उसको balance कर पाएगी खुद को, तो यहाँ पे Fs जो है वो, अब billy rest पे, cat at rest, इसका मतलब Fs जो है वो, mg, mg, जो cat का है, उसको balance करेगा, तो mg कितना है, वेटा, 3 kg की billy है, तो बहुत ही हलकी billy है तो, 30 तो आजाएगा Fs, और rod कितने kg की, rod भी 4 kg की है, अब देखो, rod पे खुद का mg लग रहा है, अब Fs अगर billy पे उपर लगा, तो इस पे कितना लगेगा, नीचे, तो इस case में, acceleration of rod, यह कितना हो जाएगा मेरे पास, mg प्लस small, mg प्लस Fs, by capital M, तो यह जाएगा, 40 प्लस 30, divided by 4, यहने की, 70 by 4, इसको में लिख सकता हूँ, 7g by 4, तो यहाँ से मेरे पास, क्या बोलाते हैं, अगर rod का acceleration, mg by 4 हो, तो n कितना है, तो n की value हो जाएगी, मेरे पास 7, ओके बच्चों, तो यह second question हुआ, उसके बाद आता अपना third question, third question बोला है, कि, rod uniform mass की length L है, इसको horizontal surface पर रखा है, ताकि यह freely move कर सके, कहीं कोई hinge नहीं है, mass time strike rod at an L by tail distance from the center, ठीके, तो यह बोल रहे हैं कि, जो एक point L by 3 distance from the other end, तो यहां से जो L by 3 distance पर point A, वो point जो है, वो rest पर hit collision के बाद, तो collision के बाद, तो collision के बाद, क्या condition रहेगी, जैसे ही है, यहां पर, अच्छा, इस पर particle strike करता है rod पे, और उसके बाद, comes to rest, other end can move freely, particle of mass time strike the rod distance from this, such that point A, which is on distance, from the other end is rest, and rest, just after elastic collision, ठीके, तो आपको बताना, यहां पर कि, कितना इसमें distance होगी, बच्छों, यहां पर इस question में आपको भी बोला है, कि, एक particle जो rod से टकराता है, rod free है, है, इसका mass M, length है है, particle इसे टकरा के रुख जाता है, खुद रुख जाएगा particle, और rod को देखो, यहां पर rod free है, तो momentum equation और energy equation दोनों लगेगी, हैना, particle यहां टकराया, x distance पे, यह आगया rest पे, अब rest पर आने का मतलब, फिर finally system कोन है, system है, के बल road अके लिए, तो road का जो center of mass है, वो आगे जाएगा, यहां, linear momentum ट्रांसफर होगा, और साथ में angular momentum भी ट्रांसफर होगा, तो omega rotation speed भी मिल जाएगी, अब इस case में, जो rotation speed इसको मिल रही है, तो अब इस case में, सबसे पहले तो p final equals to p initial, मोमेंटम equation जब आप लगाओगी, तो मोमेंटम equation से क्या हो जाएगा यहां पर, p final कितना हो जाएगा मेरे पास, m, v equals to small m, और यहां speed कितनी थी इसमें, किस speed मानलो, v not मानलो चलो, तो v से v equals to v not, सारे speed ट्रांसफर हो जाएगी, l final equals to l initial करेंगी, 12 final कितना हो जाएगा मेरे पास, i omega ml square by 12, के बहुल road का inertia लिखना है, omega यह हो जाएगा, m, v और यह distance x, m से m काटो, तो omega l square by 12 is v not, x कितना हो जाएगा, n, l by 10, हो गया, तो इससे यह 1, l से 1, l कर जाएगा, तो omega कितना आजाएगा मेरे पास, omega आजाएगा, 6 by 5, and v not upon l, यह तो आगया omega की value, अब देखो, यहाँ पे बोल रहे हैं कि, a point risk पे, जब को motion ऐसे हो रहा है, तो यह rotation speed, translation speed, तो सारे particles को मिलती है, लेकिन rotation की speed होती है, वो हरे एक को अलग-अलगी मिलती है, अब इस a point के लिए r कितना है, देखो, यह distance आपको दी गई है, l by 3, तो यह distance कितनी बचे की center से, l by 6, तो v a, a point जो है, वो raised पे है, इसका मतलब यह हुआ, v n 8 0, इसका मतलब, omega r a equals to v, है ना, इसके equal, तो यहाँ v आजाएगा, omega कितना है मेरे पास, 6 n v naught upon, 5 l is v naught, यहाँ लिख दो, तो यहाँ पे v naught से v naught खतम, और r की value कितनी थी, l by 6, तो यह l से l खतम, तो n कितना आजाएगा, 5, मतलब n की value 5 a, तो 5 l by 10, यहने की l by 2, है ना, तो इसका मतलब यहाँ पे, जो particle एक्तम end पे जाके टकराएगा, l by 2 distance पे, from the center of rod, ओके बच्चों, note करें इसको, इसके बाद आजा था, 4th question, 4th question में ने बोलाएगा, कि आपको, isobaric expansion का work बताना है, isobaric expansion देखो यहाँ पे, तो इसमें volume कितना हो, 1 से 3 simple work बताना है, P delta V, P कितना है मेरे पास, 2 into 10 to the power 2, delta V कितना हो जाएगा, 3 minus 1, volume meter cube में दिया वा है, तो यह हो जाएगा मेरे पास, 200 into 2 400, 400 का मतलब की, 4 into 100, तो 4 into 100 मतलब Y की value कितनी हो जाएगी बिटा 4, तो Y हो जाएगा यहाँ पर 4, ओके बच्चों, फिर उसका आता है 5th question, 5th question में आपको यहाँ पर एक process गिवन है, A से B तक आप दो रास्ते, ACD और ACB और ADB से लेके आ रहे हो, ACB में, आपने क्या किया, कुछ work किया होगा और कुछ energy दियोगी, 60 joule energy दि, work किया 30 joule, तो delta U भी कितना हुआ 30 joule होगा, फिर इसके बाद आप ADB की बात करोगे, तो ADB में देखो बच्चों यहाँ पर, जो ADB में work किया है न, वो 10 joule है, तो delta Q कितना हो जाएगा, delta U plus W, अब यहाँ 30 joule तो internal का change, internal का change हर process में सेम होता है, बस initial और final state सेम होनी जिए, जो कि यहाँ पर है, और यह कितना 10, तो अपना answer आजाएगा 40 joule, तो ADB में जो energy flow होगी, वो कितनी होगी बच्चों, 40 joule energy का flow होगा, ओके बच्चों, note करें, फिर अगला आता आपने पास 6th question, 6th question में बुलाएग कि, mortar fire से shale of mass M, which explode into two piece of M by 5 and 4 M by 5, at the top of trajectory, तो अपनने यहाँ से कोई shale को fire किया होगा, यह बोल रहे कि, अगर यह shale नहीं, blast नहीं होता, तो यह hour distance पे जाके गिरता, अब blast होने की वज़े से क्या हुआ, कि, ब्लास से पहले न, मैं इसकी speed मान लेता हूँ, कि M mass का shale जो था, वो U speed से जा रहा था, blast होने का इसके दो टुकड़े वे, यह एक और यह दूसरा टुकड़ा, अब दूसरा टुकड़ा बोल रहे है कि, वापस तोप के बहुत पास जाके गिर रहा है, मतलब अलमॉस्ट वही जाके गिर गया, तो वही गिरने के लिए, इसको उतनी speed पीछे की तरफ मिलनी चाहिए, अब अगर blast नहीं होता, तब यू speed से यह r by 2 आगे गिरता, अब यहां से r by 2 पीछे गिरा है, तो इसका मतलो उतनी speed पीछे मिल लीजी, अब इसकी speed मान लिया v dash, तो यह हो जाएगा 4m by 5 और यह m by 5, सबसे बेरे तो momentum equation लगाओ, तो p final equals to p initial, p final कितना है मेरे पास, m by 5 v dash is, sorry, 4m by 5 v dash, minus m by 5 u, यह minus क्यों क्योंकि पीछे गया इसलिए, और overall momentum m into u, यह u का basically cos theta component आएगा है, तो ठीक अब यहां पन u dash मान लेते हैं, यह u x लिख दो simple, तो यह केवल आएगा u x, तो इस case में v dash कितना आजाएगा मेरे पास, देखो m से m खतम हो जाएगा, 4 v dash by 5 is, 6 by 5 v dash u x, तो 5 से 5 कितम v dash हो जाएगा आपके पास, 3 by 2 u x, अब जेखो, x component जितनी speed होती ना, तब तो वो अगला r by 2 cover करता, लेकिन यहां तो उसने 3 by 2 times कर दिया ना, तो 3 by 2 times speed होने से, यह component भी बजाए r by 2 जाने के, उसका भी 3 by 2 times आएगा, तो इसका मतलब जो यहां से distance जो आगे जाके वो गिरेगा, है ना, वो यहां कहीं आएगी, तो r dash कितना हो जाएगा मेरे पास, यह हो जाएगा, अगर u x होता तब तो r गिरता ना, तो यह आजाएगा मेरे पास, 1.5 r, बैस सिम्पल सी बात है, 1.5 times of r by 2, अगर u x होता तो r by 2 दूर जाके गिरता, लेकिन u x से speed डबल करिए, तो distance भी डबल हो जाएगी, horizontal range वाले part जो है, तो यह हो जाएगा मेरे पास, 1.5 यहने की, 3 by 4 r, जो है यह और extra cover करेगा, तो अब इसकी distance, original points से कितनी हो जाएगी, original points हो जाएगी, इसकी distance, r by 2 plus 3 r by 4, तो r by 2, तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास, 2 plus 3 r by 5, तो यह हो जाएगा मेरे पास, sorry 4, तो 5 r by 4, तो यहाँ पर x की value कितनी हो जाएगी, जाएगी मेरे पास, x की value हो जाएगी, 5 r by 4, या तो आप projectile के concept लगा दो, या फिर ऐसे लगा दो, कि जो x coordinate है, center of mass का वो वहीं रहेगा, जहाँ पहले होता, मतलब टककर से पहले, अगर blast नहीं होता, तो जहाँ center of mass का coordinate होता, वहीं अब भी आ जाएगा, तो आप चाहो तो इस concept में यहाँ r रखो, m1 को रख दो, m by 5, इसका coordinate हो जाएगा, 0, 4 m by 5 का coordinate, x2, और divide by m, इसको solve कर लो, तो भी आपका answer बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, इसका second तरीका है, तो यह method 2, और यह method 1, प्रोजेक्टियल का concept, ओके बच्चों, तो जिस से करना चाहो कर लो, कोई दिख कर दिया, 5 r by 4 दोनों में आजाएगा, फिर आता है अपना next, 7th question, 7th question बुला है, particle is performing circular motion of radius 1 meter, its speed is v 2t square, तो v जो है, वो 2t square दिया हुआ है, तो 2t कितना हो जाएगा, 80 कितना हो जाएगा, dv by dt, तो t square, 2t और 2t तो 4t, अब ac कितना हो जाएगा, ac हो जाएगा, v square divided by r, तो 2t square, chi square upon r, यानि कि 4t, 4, अब आप से क्या बूचा है, एक सेकिंड पे इसका total acceleration बताना है, तो 1 second, t equals to 1 पर, ac कितना हो जाएगा, 4, 1 की power 4, यानि कि 4, 80 कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा, 4 into 1, यानि कि 4, a and 8, ac square plus 80 square, यानि कि 4 का square, plus 4 का square, 16, तो 16 plus 16, यानि कि, 32, root 32, तो x की value कितना जाएगा, root 32, ओके बच्चो, तो x आजाएगा, root x की value आजाएगा, 32, फिर इसका आता, अपना 8th question, 8th question में, आपको यहाँ पर, देखो, एक system को अपने, इनर्चा दे दिया, surface, frictionless, इसलिए कोई, यहाँ पर friction नहीं आएगा, दोनों फोर्स एक दूसरे को cancel कर देंगे, तो f net कितना आजाएगा बिटा, f minus f 0, तो इसका center of mass का linear acceleration भी 0, लेकिन दोनों का torque 0 नहीं देखो, यह वाला force, ज्यादा distance नहीं आजाएगा, तो net torque हो जाएगा, f into 2 r, minus f into r, यहने कि f into r, alpha क्या हो जाएगा बिटा, torque divide by inertia, f की value कितनी है, आपको 10 दी गई है, r की value कितनी है, 1 दी गई है, और inertia दिया गया 4, तो inertia हो जाएगा मैंने पास, 4 यहने कि यह acceleration हो जाएगा 5 by 2, क्या बोल रहे हैं कि 2 second बात kinetic energy बताओ, तो kinetic energy के वल कौन सी मिलेगी, इसको rotation वाली, kinetic energy translation, plus kinetic energy rotation, translation energy नहीं मिलेगी, क्योंकि acceleration 0, इसका मतलब V भी हमेशा 0 ही आएगा, जबकि omega कैसे निकालोगा, 0 plus alpha T, तो इदा आएगा 5 by 2 T, तो 0 plus half I omega square, तो half I की value 4, omega कितना है 5 by 2 T, T की value 2 second, तो 5 का square 25, 2 into 25, ये कितना हो जाएगा मेरे पास, 50, 50 नहीं कि 25 X, तो X की value कितना जाएगी मेरे पास, 50 हो जाएगी, sorry X की value हो जाएगी 2, ठीके तो 8 का answer आजाएगा, इस case में 2, ओके बच्चों आते हैं आपन, next, 9th question पर, 9th question बोल रहे हैं कि, object A, B, C जो है, वो frictionless surface में है, mass M, 2M, 3M है, और object A, जो है, वो 9 की speed से move करता है, head on collision करता है, तो, फिर B बात में, complete inelastic collision करता है, देखो सबसे पहले, head on collision इनकी होगी ना, तो, इस M और इस 2M की speed निकालते हैं, यह माल लेता हूँ, V1 है, और यह माल लेता हूँ, V2 है, यह elastic collision है ना, तो, सबसे पहले, P equation लगाओ, M into 9, M into V1, plus 2M into V2, तो, V1 plus 2V2 is 9, पहले equation तो यह, फिर दूसरा, small equation लगाओ, तो, V2 minus V1 upon approach speed, तो, V2 minus V1 कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 9, V2 minus V1 upon 9 is 1, elastic collision थी, और यह दो हो जाएगा, V2, 1 plus 2V2 is 9, M से M कड़ गया, ठीके, तो, इसका मतलब, यहाँ पे मेरे पास, दोनो equations को, अगर मैं जोडूंगा, तो, इससे मेरे पास, V1 से 1 कड़ गा, तो 3V2 कितना आ जाएगा, 18, तो V2 कितना जाएगा, 6, V2 6 आया, तो इसका मतलब, V1 कितना आएगा, 6 आया, तो V1 आ जाएगा, मेरे पास, V2 6 आया ना, तो V1 आ जाएगा, 9 minus 12, यहने की, minus 3, इसका मतलब कोलिजन के बाद ये M A वाला ब्लोक तो पलड जाएगा B वाला जो है वो आगे जाके किससे टक्कर करता है C वाले से तो बाद में B और C के लिए बात करें तो P final equals to P initial P final कितना है mass of B और mass of C दोनों साथ साथ चलेंगे V dash is mass of B into V2 तो ये हो जाएगा 2M plus M V dash is 2M into 6 तो ये हो जाएगा 3M V dash is 12M तो V dash कितना हो जाएगा 4 इसका मतलब कोलिजन के बाद B और C दोनों जो है वो 4 की speed से move करेंगे तो C की final speed कितनी हो जाएगी V C final is 4 तो ये मेरा 4 यहाँ पर answer आजाएगा इसके बाद last आता अपना 10th question 10th question में इन्होंने इना simple concept दियावा है कि एक गोला एसे roll होते हुए आता है और वो यहाँ पाकर टकराता है इस surface में कोई friction नहीं है ये तो smooth surface है और यहाँ पर दीवार से टकराता है तो दीवार जब force लगाएगी तो यहाँ पर टकर के बाद जो है वो इसका जो linear velocity जो इसकी angular velocity है वो तो zero हो जाएगी zero किस ने करियोगी? friction ने करियोगी तो zero जब इसकी linear velocity को friction ने किया होगा यहाँ पर तो friction ने इसकी speed को क्या कर रोगा? zero तो friction किदर लगा होगा, यह ऐसे slide कर रहा है, तो इस case में friction लगेगा उपर की तरफ, कौन सा लगेगा, काइनेटिक friction, इस काइनेटिक friction ने क्या कर रहा है, इसकी speed को जिरो कर दिया, कौन सी वाली, angular speed को, लेकिन जो इसके पास translational speed थी, उस translational speed, अब यहां पर friction आ रहा है, तो normal भी आया होगा, तो यह normal जो है, वो इस जगे, देखो, normal यहां पर इसे लगेगा, अब यह normal की वज़े से, देखो, यहां पर एक जो object ना, वो तो काफी बड़ा, दीवार तो काफी बड़ी है ना, तो दीवार की speed में तो कोई change नी होगा, object जो है, वो उसी speed से वापस पलट जाएगा, भारी object से जब कोई हलका object टकरा है, तो उस case में, as it is, वो पलटेगा, तो यहां पर यह object जो है, इसका, आपको क्या बताना है, तो रेखी वेग बताना है, तो रेखी वेग, यानि कि linear velocity में कोई change नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि, sorry, speed में कोई change नहीं आएगा, velocity त से जब कोई हलका object टकरा है, तो बारी object को कुछ नहीं होगा, यह जितनी speed से वापस पलटके चला जाएगा, तो total speed final कितनी आएगी, V0, तो n की value कितनी रखेंगे, 5 रखेंगे, तो V0 आजाएगा, ओके बच्चों, तो इस तरह से अपना यहां पर, यह जो पेपर ताई, यह रिवाइज हो चुका है, तो एक बार अपना syllabus देखें, क्योंकि जही मेंस की date आने के बाद syllabus सारे टेस्ट का रिवाइज किया गया है, अपने टेस्ट के जो syllabus उसको देख करके बढ़ाए करें, ओके बच्चों, thank you, all the best.